चलिए देखिए next question question number fourteen पढ़िए जरा इस क्वेश्चन को और क्या कह रहा है हमसे, जरा बताइए। Find the roots of the quadratic equation हमें क्या करना है? रूट्स निकालने हैं, वही सिमिलर क्वेश्चन देखो छह एक्स स्क्वायर कैसे करेंगे बेटा? छह एक्स स्क्वायर माइनस छह माइनस दो बराबर ज़ीरो। हमने क्या बताया था? आपका इन दोनों का पहले गुणा करेंगे तो छह दूनी हो गया बारह। छह दूनी कितना हो गया बेटा? बारह हो गया। अब बीच में क्या दिख रहा है? बीच में है वन। तो ऐसा कुछ काम करो कि ऐसा कोई नंबर सोचो जिसमें बारह को ऐसे तोड़ेंगे कि जोड़ने या घटाने पे तो आ जाए कितना हमारा, मतलब सॉरी जोड़ने घटाने पे एक आए और गुणा करने पे हमारा बारह आए, तो चार तिया बारह होता है, है ना। देखो एक्स स्क्वायर माइनस, ठीक है, चार एक्स प्लस तीन एक्स माइनस दो बराबर ज़ीरो। बताओ भाई, चार में से तीन गया तो एक बचेगा और चार तिया बारह भी होता है, है ना। तो हो गए गुणनखंड सिंपल, है ना। अब देखो यहाँ से क्या कॉमन आएगा, अब यहाँ से दो एक्स कॉमन आ सकता है अधिकतम, है ना। दो एक्स कॉमन ले लो, क्या बचेगा? दो तिया छह, तीन बचेगा, एक एक्स बचेगा माइनस, यहाँ से एक्स आ गया बाहर, यहाँ दो बचेगा, दो दूनी चार, प्लस का वन कॉमन ले लो, तो देखो तीन एक्स माइनस वन बराबर माइनस दो, यहाँ पे दो माइनस दो बराबर ज़ीरो। देखो दो एक्स प्लस वन तो एक हो गया और तीन एक्स माइनस दो एक हो गया बराबर ज़ीरो। दोनों को रख दो बराबर ज़ीरो के, तो दो एक्स प्लस वन बराबर ज़ीरो, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा? माइनस एक बटे दो। तो तीन एक्स माइनस टू बराबर ज़ीरो, एक्स बराबर कितना हो जाएगा? दो बटे तीन, किसका? प्लस का। ये आ गए आपके दोनों इक्वेशन, ठीक है, मतलब इक्वेशन है रूट्स, ये दो रूट आ गए हमारे माइनस वन अपॉइंट टू और three by two, two by three, two by three minus one upon two, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका right answer, option number B right answer हो जाएगा, ठीक है। तो बस इतना ही सिंपल, ये रूट्स फाइंड आउट करने का तरीका है। और अगर हमारे पास क्या आती है वर्ड प्रॉब्लम, तो पहले यहाँ तक लेके आते हैं, उसके बाद ये काम, ये काम सिंपल है और इस काम को अब मोस्टली सब बच्चे कर लेते हैं और कर लेंगे, है ना। अगर इसमें कोई दिक्कत हो रूट फाइंड आउट करने में तो बताना, ठीक।